नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं Chandan Patel और देखिए मैं आज बात करने जा रहा हूं Alkyl Amines Amines के ऊपर, ठीक है। आप ध्यान से अगर देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे तो ही आपको समझ में आएगा, ठीक है। देखिए अभी जो इसकी करंट रेट चल रही है, थोड़ा देखिए जो इसकी अभी करंट रेट चल रही है वो चार हज़ार तैंतीस रुपये चल रहा है। देखिए मैं जल्दी जल्दी आपको बताने की कोशिश करूंगा। अगर यहाँ पे इसकी बावन वीक हाई देखें तो यहाँ पे देखिए चार हज़ार सात सौ पचास रुपये के लगभग आसपास ये ट्रेड किया है। और वन वीक वन ईयर के अगर रिटर्न की बात करें तो देखिए दो सौ परसेंट का यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न है। वन मंथ में लगभग five point three zero percent की यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। अब ये पाँच हज़ार पाँच सौ कैसे पहुँचेगा? देखिए मैंने अपने थंबनेल पे लिखा है पाँच हज़ार पाँच सौ ये पहुँचेगा, लेकिन कैसे पहुँचेगा वो तो चीज़ें आपको ध्यान में होनी चाहिए। देखिए ये अभी ये स्टॉक एक बॉक्स ट्रेडिंग में ट्रेड कर रहा है, आप देख रहे हैं ना, बॉक्स ट्रेडिंग में ट्रेड कर रहे हैं और ये एक आपको बहुत ही अच्छे लेवल पे अवेलेबल है कि जो ये यहाँ पे आपको कभी भी अच्छे लेवल पे अवेलेबल नहीं मिलता है। तो इसीलिए आप यहाँ पे माल उठाते जाइए, उठाते जाइए, नहीं तो एक दिन जब इसका मन बनेगा ना तो दो तीन चार, चार ही दिन में ये पाँच हज़ार पाँच सौ का लेवल तोड़ देगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? जिस दिन इसका मूड बना उस दिन ऐसे ही खड़ी खड़ी कैंडल मारेगा, तीन चार पाँच कैंडल, कि ये पाँच हज़ार पाँच सौ टच कर देगा, ठीक है। आप ध्यान दीजिए ये क्यों टच कर देगा। यहाँ, यहाँ आपको तो मैंने दिखा दिया ये कैंडल, ठीक है। ऐसे ही अनेकों कैंडल है इसकी। देखिए बॉक्स में ट्रेडिंग किया है, बॉक्स में ट्रेडिंग किया है, फिर उसके बाद देखिए ये मैंने वनडे का ही चार्ट लगाया, आप ध्यान दीजिए। बॉक्स में ट्रेडिंग करके ये कितना ज़बरदस्त तेज़ी से मारा है। फिर से आप पीछे आइए, आप बस धीरे धीरे खाली पीछे आते रहिए। यहाँ पे देखिए ये बॉक्स में ट्रेडिंग करता है और कैंडल मार देता है, बॉक्स में ट्रेडिंग करता है, कैंडल मार देता है। यहाँ पे आप देखें, देखिए बॉक्स में ट्रेडिंग करता है, कैंडल मारते रहता है, ठीक है। ये मैंने वनडे का चार्ट लगाया है, ये ध्यान दीजिए। बॉक्स में ट्रेडिंग करेगा, कैंडल मारेगा, बड़ा कैंडल देखो, ठीक है। आप जितना ही पीछे जाएंगे, जितना ही इसका आप लेवल देखेंगे, देखिए आप रेंज देखिए, अरे भाई आठ सौ इतने के रेंज में रहेगा तो आपको छोटी ही कैंडल दिखेगी ना। अब चार हज़ार के रेंज पे रहेगा तो वहाँ आपको बड़ी कैंडल दिखेगी। आप ये ध्यान दीजिए। बहुत लोग बोलेंगे अरे यार आप छोटी छोटी कैंडल दिखा रहे हैं, उधर तो आप बड़ी बड़ी कैंडल दिखाएं, इधर छोटी छोटी। अरे भाई इधर का रेट भी तो कम है, वो चीज़ आप ध्यान दो, ठीक है। यहाँ पे देखो कैंडल आप बस खाली देखते रहो, बॉक्स में trading, बॉक्स में trading और ये कैंडल पे कैंडल, देख रहे हैं। तो जो Multibagger, देखिए मैं यहाँ पे वीकली वाइज चार्ट लगा देता हूँ, नहीं तो आप और कंफ्यूज हो जाओगे। देखिए जो बॉक्स में trading stock करते हैं ना, जो बॉक्स में trading करते हैं स्टॉक, वो कैंडल पे कैंडल ही मारते जाते हैं। एक बॉक्स trading कर लेंगे, फिर कैंडल, फिर बॉक्स trading कर लेंगे, फिर कैंडल, फिर बॉक्स trading करेंगे, फिर कैंडल। ऐसे ही स्टॉक को हमेशा आप अपने पोर्टफोलियो पर रखिए। देखिए मैं वीकली वाइज चार्ट लगाया हूँ तो आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छे समझ में आ रहा होगा, ठीक है, बहुत ही अच्छे समझ में आ रहा होगा। देखिए यहाँ पे इसने लो बनाया, फिर कैंडल, यहाँ पे लो बनाया, फिर कैंडल। देखिए ये बारह पंद्रह सौ के रुपए के भाव है, इसलिए छोटी कैंडल इधर दिख रही है, ठीक है। फिर यहाँ पे इसने बॉक्स trading, फिर कैंडल पे कैंडल, फिर बॉक्स trading, फिर कैंडल। ये देखिए बड़ा कैंडल लगा है, कब कब से पच्चीस सौ रुपये के रेंज से लगभग ये कब तक का लगा है, पैंतीस सौ के लगभग, चौंतीस पैंतीस सौ के रेंज पे। फिर वहाँ से बॉक्स trading, फिर उसके बाद कैंडल। आप समझ गए। हमेशा Multibagger stock में बने रहोगे तो आपको एक अच्छी रिटर्न मिलेगी। और जब यहाँ पे ये इतना इतना मारा है कैंडल, तो यहाँ पे इसको ये सैंतालीस सौ के भाव पे जाके सैंतालीस सौ से पाँच हज़ार पाँच सौ कितना होगा, आठ सौ रुपये तेज ने बस खाली आठ सौ रुपये बस खाली आठ ही सौ रुपये बचा है ना, वो भी साढ़े सात सौ रुपये, क्योंकि सैंतालीस सौ पचास ये खुद ही जाके आए, तो साढ़े सात सौ रुपये ये नहीं मार पाएगा। इसके लिए कोई भी इतना भारी चीज़ नहीं है, ठीक है। अल्कल माइन के ये अभी चार हज़ार का यहाँ दिख रहा है ना, जिस दिन कैंडल मारेगा ना उस दिन पाँच हज़ार पाँच सौ पार कर देगा ये। फिर आप देखना जब तक ये बॉक्स trading में घूम रहा है तब तक आप अगर आ, सेल आ, मतलब आपकी इनकम सैलरी से आती है या और कहीं रिसोर्सेज से आती है, तो आप यहाँ पे एक एक करके एक एक करके एक एक करके खरीदते जाएं, ठीक है। क्योंकि आप यहाँ पे देखिए ये थ्री नाइन का जब ये लो बना रहा था तो इसने दो ही दिन में कैंडल मार के देखिए चौवालीस सौ से ऊपर कर दिया, मतलब पाँच सौ रुपये पैसा बढ़ा दिया दो ही दिन में केवल। तो यही मेरा रिकमेंडेशन है, जो Multibagger stock है आप वहाँ पे बने रहिए और धीरे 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 करके माल उठाते जाइए। और ये थोड़े ही दिन में पैसा बनाता है, बहुत ही तेज़ बनाता है, ठीक है ना। Okay, thank you friend.